ओके तो गाईज आज की स्वाली वीडियो के अंदर आप शीलोगों को काफी जादा मज़ा आने वाला है आप शीलोगों ने थमनेल में देखाऊगा फ्री में फैलकन दिलाने की बात और यह मैं आपको कहा रहा हूँ कि भाई फ्री में फैलकन मिलने वाला है अब कैसे मिलेग यह मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, यहाँ पर आप शलूग दे सकते हो, मेरे पास फैलकन है, यह मैंने बहुत पहले ले रखा है, बहुत पहले मुझे फ्री में मिलाता है, इवेंट के तुरू, तो आपको यह अभी मिल सकता है, अब कैसे मिलेगा इस वीडियो के अ बनता है, इस वीडियो को दीखो, आपको सब कुछ पता लग जाएगा, बहुत ज़दा मजा आने वाला है, इसी बात पे एक फटाफर से वीडियो को लाइक कर दो, और ऐसी अगर आपको और भी वीडियो देखनी है, तो इस चेल को सस्क्राइब करके बेल आइकन ओल पे कर यहां पर अपने 1.9 के अपडेट के अंदर आपको दीखने को मिल जाएगी 4th Anniversary, Anniversary के अंदर आपको यह फ्री में मिलने वाला है, अब कैसे मिलने वाला है, चलो मैं आपको बताता हूँ, यहां पर आप से लुग दे सकते हो PUBG Global Beta Version के अंदर मैं आज चुका हूँ, यहां पर वाला है First Day मुझे Free में मिल चुका है, तो यहां पर में से सबसे पले Collect कर लेताओं, यहां आपड़ आप आप दिये सकते हो, मैंने collect कर लिया है, यह मुझे बिल्कुली Free में मिल चुका है, अब यह बात निकाल कहा है धिए, PUBG Global में आया है, तो यह हमको मतलब हमें कैसे मिलेग बीटा वरजन का है वो हमें BGMI के अंदर चीए तो भाई कैसे ले सकते हैं तुकाइस देखो आपको ये चीज तो पता ही होनी चीए कि पपजी के जो ग्लोबल बीटा में आता है वो अपने BGMI PUBG मौल के अंदर भी आता है देखो यार यहां पर 99.9% में कह रहा हूं BGMI के पता होगा अपने PUBG वाल या फिर BGMI के अंदर अपने को कुछ भी फ्री में देखने को नहीं मिलता है और इन्होंने सोचा होगा 4th Anniversary के अंदर कुछ फ्री में दे देता है यहां पर अपने को प्रूफ देखने को मिला है अपने PUBG Global के बीटा के अंदर यहां पर आपसे मतलब कुछ भी छोटा मोटा आपको मिशन देखने को मल जाएगा लेगिन आपको यह इवेंट में देखने को मिल सकता है इस बहुत ज्यादा परसेंट चांस है इसके और मुझे तो लगता है इस बार 100% आही जाना चाहिए 4th Anniversary यह 1.9 का अपडेट भी आ तो भाई क्यों आएगा यार मुझे तो लगता है कि यह आना ही चीए और आपको क्या लगता है आप मुझे कमेंट करके बता देना और भाई आ गया तो आप से मैंसे कितने भंदे खोश हो जाओगे मुझे कमेंट करके यह भी बता ना और हाँ एक चीज मुझे कमेंट करके प्लीज बता द